तो गाईज काफी महनद किये देखें इतना हम लोग सरसु लादिया है जहत पे लगवग सारा ही सरसु आ गया है इतना और वहां खेट से हम लोग ला रहे तो जो लिप्टस दिख रहा है सफेदा का प्रेंड़ी से बोलते हैं वहां से हम लोग लिप्टस अ हलो गाईज नमस्ते तो देखिए हो गया है सुबह और हम लोगों को जाना है सर्सो काटने और प्रतिमा भी हो गई है त्यार तो अभी चल रहे हैं हम लोग सर्सो काटने के लिए जो खेत में लगा हुआ है हम चलते हैं फटाफट सर्सो को काट लेते हैं उसके बाद आएंगी तो नहां भागए तो ठीक है फिर निकलते हैं अभी मैं आच चुका हूं देखिए खेत पर और इधर देखिए उधर प्रतिमा के अगर रही है चलो दिखाते हैं तो धूप हलकी हलकी हो रखी है और इधर देखिए सर्सु भी मेरा पग्य है तो इधर देखिए प्रतिमा क्या कर रही हो इतना सर्सो काटना है तो हम लोग चलते हैं जल्दी अल्दी सर्षो काट लेते हैं और इधर देखिए प्रतिमा काटना भी सुरू कर दी तो इधर माई है वो भी काटने आ रही हमको दो एठों हमारा यह देखिए हम इससे काटेंगे सर्षो और श्रप का यह बांकी है तो तो जल्दी अल्दी काट लेते हैं सर्षो है तो बहुत ज्यादा पर जल्दी काट लेते हैं कब तक कड़ जाता है तो ठीक है तो देखेंगा आई प्रतिमा पानील यह है और यह कल का कहमारा गाय बच्चा दिया है तो इसको जोसक तो गौए बोलोग आपरें संब्सक्राइं सब्सक्राइब करें। तो हम खा लिए थोड़ा साथ तो प्रस्मा घुले है हम खा के आएए तो जाड़ा तुम है खाने में सर्मा रहे है न उठेये खाने बाद इसके माई बटके खारी है अब पापा काट रहे है तो हम उपका गए गल देसे चत्या काटने हो अजिस तो सुबा से सर्शो कट रही है देखिए इदर पापा कट रहे हैं और अधर माता जी और उधर देखिए प्रतिमा उधर काट रही है और इधर देखिए यह साराई से देख सकते हैं यह सर्शो ऐसे एक खेत में दो दिन पड़ी रहेगी और थोड़ा सा सूख जाने के बाद तब हम लोग इससे घर ले जाएंगे तो ऐसे काम करते हैं हम लोग काम करते करते चेहरे की रंगल दिगड़ जाती है ने जी वह जाता है चेहरा बहुत मेनद करना पड़ता है खेती में तब जाके थोड़ा सा अच्छा मतलब सुद्ध सुद्ध खाना मिल पाता है कि ये थिक है हम भी काट लेते हैं जलदी साम को आएंगे काट लेंगे भी तो फर के दो बच्चु के हैं तो चलते हैं तो थोड़ा सा खानवाना खालेते हैं घर तो ठीक है करते करते सुछ स्बस्ध स्थवल भी रंगत बता रहे कि दम ठाग गई होना खाल गई है लोग देखिए सारे बच्चे और दादी भी बैठी है आराम से और इधर देखिये प्रतिमा भी बैठी है तो अब कल से सरसोट भोएंगे हम लोग कर रहे हैं खड़ जाओ ले जा ले क्यावा जा ले क्यावा दादी हमारी चलने लगी है अच्छे और एक खुषखबरी आई है हमारे घर तो चलिए दिखाते हैं आपको तो इधर देख लिजिए खुषखबरी चोटा सा कल का कल संडे था तो कली नौ बजे रात को ये आई हमारे घर मतलब बच्चिया है और गाय हमारी देखिए गाय बच्चा देदी है और आज से हम लोगों को दूद मिलने लगा तो काफी अच्छा लगा और बच्चे यह सबसे ज़्यादा नोटंकी कर रहे हैं लाइन और वह बोल भी नहीं रहा है ज्यादा दूद पी लिए इसलिए चुप चा पड़ा हुआ है बस कर दो बाबू इसके इसके शरीर पर नहीं पैर चलिए चलिए परी तो देख रहे हैं तो सबसे ज़्यादा यह लोग तो जो है घर वहाँ पर ले चलके रखते हैं च्छत पर नहीं तो बारिस होगा और बारिस के साथ अगर पत्थर पड़ गया तो सारा सर्सो इसी खेत में जड़ जाएगा इसलिए देखिए सभी लोग आए वे हैं जल्दी यल्दी हम लोग बांद लेते हैं और इधर हैं परिशान कर रहे हैं किवल खेत में तो ठीक है जल्दी बाते हैं जल्दी लिवां हो भाई तो देख लिजिए और मौसम कितना सुहाना हो यह देखिए बादल बादल कि देखिए कितना घंगोर बादल है और थोड़ा सुजाला उस तरफ है कि हम लोग ढोरें लगे लगे बहुत वज़न हो गया है कि चाहिट है मालते हैं तुछ फ्रक्रा से इसराले के दशर्व गरफ दे बेटर उस किया रहा है लोगया kid अधर सारे बोजे रखे हुए हैं मम्मी और हम मिल करके उठा रहा हैं बोजा देखे उधर खेतों में यांसी खेल रही है परी हम लोग आधा सर्फोर उस चाथ पर चढ़ा दिये हैं और थोड़ा सा बाकी है पीछे पीछे परफ़गा रहे हैं तो चलते हैं जल्दी लाइए यह खालो काफी मैंध के लिए रेखेता हम लोग रादी हैं चाहित्व सार्फों आ गया है इतना और वहां केत देखे से ऐना लोग ला रहे तो जो लिप्टस दिख रहा है सफेदा आ केquestर से बोलते हैं वहां से हम लोग लोगा सार्फ नेजी Elo1 कि द्रसिए हैं ने बहुत जारा जड़ रही है बहुत तेजी से सर्शो जड़ रही है तो ठीक गाइच आज के वीडियों बस इतना ही फिर मिलते हैं नेक्ट व्लॉग में तब तक के लिए बाय गुड़नाइट